ना चांदी का करबे प्यार में। हरि हो राधे गोपीनी बनवारी। गरीबी घरे जन्म पालो, पढ़े लिखे मैनी पारलो।
झारखंड राज्य अपने कला और संस्कृति के लिए जाना जाता है और इन गांवों में मैं जहां पहुंचा हूं कई ऐसे कलाकार भी हैं जो गीत संगीत करते हैं और उसके द्वारा झारखंड की संस्कृति गीत गोविंद को दर्शकों तक पहुंचाते हैं। और इस गांव में एक ऐसे ही कलाकार हैं, क्या नाम है आपका?
जी रविंद्र सिंह है।
क्या काम करते हैं?
काम तो जैसे अभी पेंटिंग का काम करते हैं और साथ में यही सिंगिंग लाइन में।
हम्म। सिंगिंग कब से कर रहे हैं?
तीन चार साल हो रहा है, लेकिन फोकस अभी थोड़ा सा जोर दे रहे हैं।
अच्छा, तो कहाँ कहाँ ऐसे कार्यक्रम करने जाते हैं?
जी कार्यक्रम तो इसे अपने प्रखंड के अंदर ही अभी कर रहे हैं फिलहाल।
हम्म।
कहीं ईंद हुआ, मेला हुआ, ऐसे ऐसे प्रोग्राम मिलता है।
और गाना कहाँ से सीखे?
गाना यूट्यूब से और अपने हैं बड़े भाई लोग, जैसे सूरज बड़ाइक हुआ, जगदीश जी हुआ, ये लोग का गाना को फॉलो करते हैं।
तो कितना साल हो गया लगभग गाते हुए गाना?
गाते हुए तो देखिए 2016 से ही स्टार्ट किए हैं। तोर में भरोसा करी रानी, ई छोड़ी के परदेश गेलो तोर मेरे ए जोड़ी, तोर में भरोसा करी। ई छोड़ी के परदेश गेलो जैसने पिठी यालो तैसन दोसर खोजिले ले, जैसने पिठी आलो तैसन दोसर खोजिले ले रानी, दोसर पटाइले ले।
तो बचपन से शौक था?
शौक तो बचपन से ही था। जैसे स्कूल में होता है ना शनिवार के रोज़ सिंगिंग का क्लास, तो उसमें हम एक नहीं दो गाना गाते थे।
हम्म।
शौक था बचपन से ही।
अच्छा, तो कितने पैसे वगैरह इसमें कितने मिल जाते होंगे जो कार्यक्रम करते हैं वो उसमें कैसे होता है?
जैसे कार्यक्रम में तो अभी हम लोग उतना फोकस नहीं कर पाए हैं और बड़े क्या बोलेंगे स्टार नहीं बन पाए हैं, इसलिए अभी हम लोग को मिलता है दो हज़ार तीन हज़ार नाइट का।
हम्म। मिल जाता है।
जी।
तो nagpuri में क्या आधुनिक nagpuri वाला गाते हैं या फिर ठेठ वाला? कौन?
ठेठ nagpuri गाते हैं जी।
ठेठ nagpuri गाना गाते हैं। एक फगवा वाला सुनाइए।
हरि हो राधे गोपीनी बनवारी, ही मथुरा नगरे खेलाई होरी, हो एरी राधे गोपीनी बनवारी, मथुरा नगरे खेलाई होरी, मथुरा नगरे खेलाई होरी।
इस टाइप से।
तो ज़्यादातर गाना आप इसी तरह से गाते हैं?
जी, ठेठ नागपुर से ही गाते हैं।
ठेठ nagpuri है। अभी कोई आगामी कोई कार्यक्रम अभी आने वाला?
अभी कार्यक्रम तो नहीं है, लेकिन मेरा एक नया गाना आने वाला है, मतलब रिकॉर्डिंग हो चुका है।
रिकॉर्डिंग हो चुका है।
जी, थोड़ा सा उसको सुना दें।
अच्छा, सुना दीजिए। गाना मतलब खुद से भी लिखते हैं?
जी, खुद से लिखते हैं और चैनल वाले भाई सब भी देते हैं लिख के।
देते हैं। कहाँ रिकॉर्डिंग करने जाते हैं, स्टूडियो कहाँ है?
रिकॉर्डिंग तो अभी शुरू तो हम गुमला मनोज जी यहाँ से और अभी फ़िलहाल सरगम स्टूडियो से कर रहे हैं।
अच्छा,
जी, लोंगा बसिया, और अभी फ़िलहाल लक्ष्मण स्टूडियो कोलीबरा से किए।
लोंगा बसिया। अच्छा,
ये गरीबी घरे जन्म पालो, गरीबी घरे जन्म पालो, पढ़े लिखे मैं नी पारलो, मैं परदेश में लेबर कुली कामाथो। ये घरे छोड़ के बूढ़ी माँ के, है घरे छोड़ के बूढ़ा बाप के, मैं परदेश में लेबर कुली कामाथो। हे भाभी भगवान, है भाभी भगवान, मोर आयो के मोर बाबा के रखो जतन। इस टाइप से।
यहाँ पे देखिए, ये काफ़ी इनमें प्रतिभा है और इन जैसे लोगों को सपोर्ट करना चाहिए। और ये ठेठ nagpuri गाते हैं, जो झारखंड की एक महत्वपूर्ण भाषा है। इन क्षेत्रों में इसी तरीके के जो है वो गाने चलते हैं और काफ़ी रिझ रंग के साथ, सुर और ताल के साथ इन्होंने गाया है।
ई सोना चांदी का करबे प्यार में, सोना चांदी का करबे प्यार में, सोना लखे दिल है, चांदी लखे दिल है मोर यार में।
किसी भी तरह का कोई nagpuri कार्यक्रम होता है, अगर इनके गाने आपको अच्छे लगे हैं और, और भी इस तरह के आपको गाने सुनने हैं तो इन्हें भी आप अपने क्षेत्रों के कार्यक्रम में बुलाएं।